हेलो फ्रेंज अपना अंगुठा यहां पर चिपकाएं सब्सक्राइब करें बेल की घंटी दबाएं औल आप्शन सेलेक्ट करें ताके मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आए हुआ है है अब आपको फिर से मैं इसी वाले कुरते में हूँ वह इसले क्योंकि दो तें दिन से मैंने कुछ भी शूट नहीं है भीषटे अक आए है रीजन भियएंड इस करा तो अभीशक ने जो है इनका फोन पानी में गिरा दिया कहां गिरा है वो तो अमने देखा निन लेकिन गीला फोन ही लेकिया था बोल रहा था पानी में गिरिया और बात्रूम में गिरिया पता नहीं यह बात्रूम में क्यों लेके गिया वह फोन मेरे जाल से बकिट में ही गिरिया होगा क्योंकि अगर नीचे के फ्लोर पे गिरता तो इतना उसमें पानी नहीं जाता तो इनके फोन का जो है डिस्प्ले पूरा गया और वो मतलब जब आन या ओफ करें वाइबरेट हो रहा है लेकिन कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था उस पर तो इसलिए हमने उसको रिपैर के लिए दिया एंड मेरा ये नया वाला जो वीव को फोन है वो मैं यूज करें और जो दूसरा फुराना वाला वाला वीव उसका भी इन लोग ने स्क्रीन तोड़ जया था तो हमने एक साथ जो है दोनों रिपैर के लिए दे दिये उसके बाद क्या हुआ कि एक दिन तो एक दूसरा फोन था जिसमें 3G था तो इनको आफिस का जो नंबर था वो 3G फोन में डाला लेकिन उसका भी पता नहीं क्या बटन ने गाम कर रहा था ऐसे एक साथ जो है प्रॉब्लम आन पड़ी तो मेरा मैंने सिम निकाल के इनको है पड़ी आफिस लेने के लिए फोन को तो जो भीग ता फोन वो था OPPO F7 जिसके लिए उन्होंने बोला इसको रिपेर करने के लिए 7000 लगेंगी उन्होंने बोला तो 7000 में और 7000 जोडने से तो नया फोन आ जाएगा और दूसरा जो मेरा फोन जिसका वीव वाला फोन ज दो दिन और लगेंगे, लेकिन काम पूरे मेरे रुख चुके, इनका तो कोई प्रोब्लम नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने अपने फोन में डाल के दे दिया, तो यह बोल रहे थे, नहीं, दूसरे वाले में डाल दो, प्रोब्लम भी आ रही थी, आभी घर में स्पेर फोन सोची थी कि oneplus ले ले लेते हैं कि क्योंकि मैंने तो वी 15 ले लिया विव वाला एंबाइट को चास ना रिंडना नो मली तो वी 15 ले लिया तो हम लोग संगीता शॉप में गए थे वहां पर भी वह oneplus 60 वाला मॉडल ही नहीं क्योंकि अभी वन इसमें oneplus में 7 7 pro 8 भी आ चुका ह है तो अब यहां पर वो लोग स्टॉक नहीं रख रहे हैं तो हम उने सोच हुआ उस दिन ले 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 थे तो बेटर था इनसे बेटर तो भी कोई फोन है भी नहीं तो हमनोंने वहां नहीं पता किया अभी यहां पर रिलाइंस में lifestyle है यहां पर एक बंदर रोड में तो हम नहीं मिलता है तो इनका मेन मोटव था कि एक फोन अभी तो चाहिए जाहिए कैसे भी ताके मेरे को मेरा फोन को यह जो है अपना सिम डाल सके अगर मिलता है ठीक है नहीं तो वीवो में एक और कुछ वाई 17 करके कुछ आया है वो ले लूंगा बोल रहे हैं वो जाला महंगा न करने का बतलब ने रहते हैं रहे हीं narut दो देखना पड़ रहा है कौन से सिम में आ रहा है तो वो जल्दी हो रही हृति तो मैं पहले थि मिएANC कुर्ता पड़ा था तो मैंने यही है पहन लिया फटा फटसे चेकत कर के living है कि नहीं है तो हम लोग वन थे नहीं है अपने जो फीछे शो लग रहा है कि अंदरिव खुन के आरिया इसे लग तो पार्किंग में हम लोग पार्क कर चुके हैं अभी इनके कोई फ्रेंड बीं को यहां फिर मिल गया थे दो बाते करते करते हम लोग ऊपर गए एंड बहुत सारी प्लाइनिक करके जाते हैं लेकिन हमेशा प्लाइन के हिजाब से नहीं चलता है सारा काम तो हम लोग यहां पर रिलाइंस डिजिटल के अंदर आए एंड 60 के बार में पूछा हमने लेकिन वह अवैलेबल नहीं था तो हम वापिस चलते बने एंड उसके में शूट किया था 15 अगस्त के उपलक्ष में पूरा ओफिस इनका इतना ब्यूटिफुली डेकरोड किया गया है कि ऐसा लगता है पूरा भारत इहीं पर बस रहा है इड वो सो ब्यूटिफुल मैं लास्ट में कुछ आपको वाइड एंगल वाली फोटोस अटाच करूंग मतलब इतना सारा लाइटिंग लगाने में कितना टाइम लगा होगा है मैं I'm just wondering that see अभी अपना जंडा आचुका है so everybody salute right now मुझे जब भी मैं कोई patriotic song सुनती हूँ या गाती हूँ automatic मेरे goosebumps आ जाते हैं मुझे जिन पहले मुझे कुछ negative comments भी आये थे and they were talking about caste, creed, color and etc. etc. on the Eid rose जिस दिन Eid थी Monday को and मैं उनका नाम नहीं मेंसिन करना चाहूँग क्योंकि वो खुद एक Muslim होके कि Eid के दिन she was using bad language, all the abuses and all, ऐसा नहीं है कि हमको abuses नहीं आती है and बहुत सारी चीज़े उस दिन मैंने उनको reply भी किया, बहुत बारी reply किया, कुछ लोगोंने पढ़ा भी होगा आज इस एकदम आपके ही उत्सव में आप ऐसी गंधी language यूज कर रहे हैं, का स्ट्रीट की बात कर रहे हो आप तो अपने खुद के धर्म का respect नहीं कर रहे हो तो जैसी मैंने वो message किया, उन्होंने वो पूरी chat डिलीट कर दी अगर वो डिलीट नहीं भी करती तो मैं भी उनको message करती रहती, because every time हर एक चीज पर चुपचा पहना is not the answer, तो कभी-कभी किसी को कोई-कोई पंच लगता है ताब अकल आती है तो आ गई, तो मेरे को लगा ये शेयर करना चाहिए आज के दिन आप लोग के साथ, ये भी मैंन मैं इसले शेयर किया कि हिंदुस्तानी की उन्होंने कुछ अपिक निगाला था, तब मैंने उनको काया था, मैं तो प्यूर हिंदुस्तानी हूँ, आप हो कि नहीं चेक कर लो अपने आपसे, so I am proud to be an Indian, and happy Independence Day on that note, so be positive and throw out the negativity. Okay everyone, happy Independence Day, so we have made Independence Day and we are going to school and we are going to the barrage, the water flow is pretty good, and we have made Rakshaabal Din, Raki Banshu, my brother is also here, and don't know, boys, boys, turn this side, show your caps. Nice, okay, nice, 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 nice. My dress. Oh, this is my dress. Come on. Come. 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 So, I was in the morning, I had a baby's hair, and I was open. Now, it's dry, the heat is a lot of warm, humidity is a lot of warm. After the night, the baby's hair is a good day. After the night, the baby's hair is a good day. After the night, the baby's hair is a good day, and it's rough. Happy Independence Day. They said Happy Independence Day, it was very slow. Actually, the phone was too far, and they also said very slow. So, now we are going to where? Now, let's see. Happy Independence Day. So, flag hosting. It was amazing. It was amazing. It was amazing. It's great. Now, I know what I was doing here. Ah! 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 आज के दिन ही स्कूल में जॉइन किया था क्योंकि आधित्या को हम ने 15 अगास को लाग चौन किया था तो इसलिए हम लोग वेट कर रहे थी अभिभी शक्त को भी इसब्सकार जॉइन करें तो आज इतने अच्छे दिन पर एक यादगर दिन है हमने उसको जॉइन कर दिया उसकी क्लिपिंग मैं आपको नेक्स वीडियो में दिखाऊंगी ने समय चुझ मैं वीडियो में वीडियो दॉगर रिष्यों त. लेड़ुशचा आपको एक यादगर लेगर शॉटउबर ऑसके लेगर आरे वीडियों। वेओर वेड़ के लेगर वेजिए इन हीडियों। कि मैं वीडियों यच्टत भॉच्टत वीडियों। कार्ट रशी से यूर्ट सालामे जास्ट चुने करना मुना अधिनाय कचे यह दिर धारत भागे वी थाता गारत गाधिन भुत पर्डवंग जेये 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 करकेश कर देखाद भागे जास्त कर सी जुआण हमन्या द्याद भागे यह दो भागे जो अधिदर कर दो कर दो ये जो फ्लाग होस्टिंग आपने देखी वो सेक्रेत में हो थी सेक्रेत में तीन फ्लाग होस्टिंग होती हैं तो ये एक साइड को मैंने आप लोग को दिखा दिया था है च argu da जो है अगम के हमें तो य मेरे हुआ आपकी बातबंद में अपने कलीक dan Idis सबके साहथ क्लिकिंग चल रही थी तो सबको यूनिफॉर्म में देखके भी काफी अच्छा लगता है मेरे हजबन को आज यूनिफॉर्म नहीं पहनना था मतलब वो कुछ स्पेसिफिकेशन होती है इसलिए वो मैं बताना जरूरी नहीं समझ रही हूं सब लोग फोटोस मतलब क्या बोलते हैं उतार रहे थे निकल वा रहे थे अपनी अपनी अब हम वापिस आ रहे हैं तो वापिस आते टमे समय इतना जादा ट्राफिक जाम था वो इसलिए क्योंकि यह कृष्णा नदी इससे पहले में आपको बहुत बारी दिखा ही लेकिन कभ अब बाद में दिखाऊंगी जहां से ट्रेन जाती है ट्रेन जब जा रही है वो ब्रिज के इतना नस्दीक पहुंच गया है बोलते पानी न्यूस्पेबर में भी आया था कि ट्रेन में भी चलती हूँ ट्रेन में भी वो जो लहरे आती है वो ट्रेन में उसका पानी जा रह कार पार्किंग करने के लिए थोड़ा सा आगे क्योंकि बिल्कुल भी जगा नहीं थी ये एक ब्रिज है प्रकाशन मेरेज बोलते हैं इसको पूरा एकडम पैक था कहीं कार रखने की जगा नहीं थी तो हमने सब चलो थोड़ी देर खड़े हो जाते तो थोड़ी सी आगे बाद हम लोग ने थोड़ी जोए जहां पर जनता जादा हो जाती है वहां पर फिर सेल्स शुरू हो जाती है तो आइस्क्रीम पेशने वाले भाईया भी बाह रहे थे आइस्क्रीम ली लेकिन बिल्कुल भी टेस्टी नहीं थी ना वह आइस का टुकड़ा लग रहा था ना नौर्मल आइस लग रही थी ना आइस क्रीम लग रही थी तो फिर भी हमने सोचा चलो खा लेती कि इस साइड में जब हम खड़े थे तो यहां पर दूब बहुत थी तो आखें भी नहीं खुल रही थी तो हमने खा लिया थी थोड़ी गर्मी जाता लग रही थी फिर हम है राराम से जाके टच हो जाएगी तो यह दोनों भी यहां पर खड़े होंगे बहुत देर उनन देखा तो मेरे हजबन जो है यूटर्न करने के लिए गए थे एंड इनको यूटर्न करने में करके आने तक एक गंड़े से उपर लग गया हम लोग थक गए खड़े खड़े फाइनली हम लोग चले गए अभी हो रही है शाम फाइनली फोन हमने ले चुका है और भी वो एस वान सो इसकी क्लारिटी भी बहुत अच्छी है मेरे हजबन भी इसको यूज करने थोड़े दिन के बाद अगर आपको चाहिए तो मैं इसका भी रिवी करूंगी जो इससे प सब्सक्राइब करते हैं लेकिन हमने यह ले लिया वह 15,000 का चेंज था यह 19,000 कुछ है बिल में कितना था हा 18,000 था अचली उसके डबबे पे 19,000 990 लिखा हुआ था तो इसका कलर बहुत अच्छा था तो यह पीस नहीं था तो यह फिर से शॉपकीपर ने मंगा यह वाला कर तो आज का व्लोग आपको काफी अच्छा लगा होगा कुछ न कुछ मेरी तरफ से मेसेश तो मिलाई है आपकी तरफ से कोई मेसेज है तो छोड़ दो मेरे पास भी कॉमेंट सेक्शन में एंड वीडियो को लाइक कर दो चुपका दो अंगुठा महां पे आज से अग bringing लेको किषंटी जें खूवदें से अगरी न क्प दो लाइक का मैं एंग।